Hello guys, good morning, welcome to my blog. और मैं रोहित और आप देख रहे हैं रोहित daily Vlog. और आज हम लोग अभी सुबह के बज रहे हैं 7:30 और आज जाएंगे हम लोग Swami Narayan chhapiya Mandir और वहाँ का आपको पूरा दिखाऊंगा। और जाते अभी 7:30 बज रहे हैं, नहाऊंगा धोऊंगा, 9 बज जाएंगे, 9:30 बजे तक फिर वहाँ पे पहुँचूँगा 11 बजे। तो फिर आपको फिर वहाँ का दिखाता हूँ मैं। और बहुत अच्छा है, मैंने सुना है कि कभी गया नहीं हूँ, तो आज चलते हैं फिर आपको पूरा दिखाते हैं। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। और आप लोग देख सकते हो अभी मैं chhapiya Mandir आया हूँ। अभी टाइम हो रहे हैं 11 बज रहे हैं, 11 बजने में अभी 5 मिनट बाकी है। तो अभी हम लोग देख सकते हो आपका भाई मेरे को कम तैयार हो के आया है। तो अभी मैंने जस्ट गार्ड से पूछा था, तो गार्ड ने कहा कि तुम लोग बहुत जल्दी आ गए, 11 ही बजे आ गए। तो मैंने कहा कि अंकल कितने बजे तक खुलती है, तो उन्होंने कहा 3:30 बजे खुलेगी। और तब तक हम लोग यहीं पे बैठे हुए हैं तो और कुछ समझ में नहीं आया, तो हम लोगों ने कहा कि यहीं बैठते हैं, इंतज़ार करते हैं आप लोगों के लिए। तो अभी जैसे ही गेट खुलेगा आप लोगों को ज़रूर दिखाऊंगा मैं। तो चलते हैं फिर गेट खुलने के बाद फिर अंदर आपसे मुलाकात करते हैं। ये बाहर का पूरा देख सकते हो, ये मंदिर है, इस साइड में आप पूरा देख सकते हो। अभी अंदर चलते हैं तब आपको दिखाते हैं। हम लोग तो आ गए थे 11 बजे, पर ये 3:30 बजे वहाँ खुलती है। तो अभी चलते हैं अंदर का आपको पूरा दिखाता हूँ मैं। आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत भीड़ लगी हुई है सामने की साइड। आप देख सकते हो, जैसे कि आप देख पा रहे हो पूरा यहाँ पे हम पूरा आपको मूर्ति दिखाते हैं, श्री कृष्ण जी का है पूरा, आप देख सकते हो। अभी हम लोग भी जाएंगे दर्शन करने, तो अंदर की साइड चल के आपको दिखाते हैं, आइए। आप देख सकते हो इस साइड में, वो अभी दिखाते हैं। तो अब चलते हैं फिर आपको पूरा दिखाते हैं कैसा क्या है। मैं इसका अंदर का आपको पूरा दिखाता हूँ मैं। और यहाँ पे आप डिज़ाइन देखिए, एक एक पिलर पे कितने अच्छे अच्छे डिज़ाइन बने हुए हैं भगवान जी के।
और सरवन भाई वो क्या चीज़ है सामने जो बिल्डिंग आपको दिखाई दे रही है?
वो क्या रूम है यार, ठहरने के लिए रूम लगाया गया है।
अच्छा, जो बाहर से लोग आते हैं यहाँ पे, दूर दूर के लोग बस से travel करके आते हैं।
दूर दूर के लोग यहाँ पे रुक सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे दूर बाजार मिलता है ना, होटल यहाँ पे नज़दीक नहीं है।
हाँ, यहाँ पे होटल वगैरह कुछ ऐसी सुविधाएं नहीं है, तो यहाँ पे वो दी गई है, तो उस पर रह सकते हैं जो दूर से आते हैं। और बाकी आप यहाँ देख सकते हो, और आप पूरा यहाँ का देख सकते हो। यहाँ पे श्री कृष्ण जी का कितना अच्छा फ़ोटो है, कृष्ण भगवान है हमारे। इधर का भी आपको पूरा दिखा रहा हूँ मैं। अभी बहुत भीड़ लगी हुई थी, अभी सब लोग उसी मंदिर पे हैं। अभी धीरे धीरे इस मंदिर पे भी आएंगे तब मैं पूरा दिखाऊंगा। और यहाँ पे मोबाइल पहली बात तो लाने नहीं दे रहे थे गेट पे, तो गेट पे इसलिए लाया नहीं मैं। और इसलिए मैंने सोचा कि अंदर चल के कैमरा ऑन करता हूँ, फिर आपको लोगों को दिखाऊंगा। और आप देख सकते हो पूरा मेरे पीछे, ये मेरे पीछे जो है घर सब रहने के लिए है, जो बाहर से टूरिस्ट वगैरह सब लोग आते हैं तो उनके लिए ये सब है रहने के लिए, क्योंकि यहाँ पे अब आसपास कोई होटल वगैरह ऐसा कुछ है तो नहीं, तो इसीलिए रहने के लिए यहाँ पे आश्रम बनाया है। अभी आप देख सकते हो उस साइड में अभी वो बनी रही है। और ये तो आपको मैंने दिखाया ही कितना बड़ा है, तो ये भी टूरिस्ट के लिए बनी हुई है। और चलते हैं फिर आगे और दिखाते हैं आपको धीरे धीरे। और हमारे सरवन भाई इधर अभी फ़ोटो वोटो थोड़ा ले रहे हैं। और श्री कृष्ण जी को आपको दिखाते हैं कितने प्यारे लग रहे हैं। आप देख सकते हो कितना अच्छा लग रहे हैं श्री कृष्ण जी, ये हमारे भगवान जी हैं। और अच्छा लग रहा है घूम के बहुत। और मैं भी पहली बार आया हूँ। सरवन भाई एक बार आए थे तो 2017-18 में आए थे, तो आज फिर वो भी पहली बार आ रहे हैं। और पहले से बहुत अच्छा हो गया है, पहले तो उतना बना नहीं था। ये पीछे वाला आप बिल्डिंग देख रहे हो, ये भी पहले बनी नहीं थी, अभी ये जस्ट बहुत जल्दी बनी है। तो मेरा भी फर्स्ट टाइम था, तो मैंने कहा चलते हैं। फिर हम लोगों को टाइम टेबल का कुछ पता नहीं था, तो हम लोग सुबह 11 बजे आ गए थे। तो हम लोग बाहर ही बैठे हुए थे। और चलते हैं फिर आगे और दिखाते हैं आपको। और तो चलते हैं नीचे, मिलते हैं आपसे। तो अब चलते हैं नीचे की साइड और आपको नीचे से पूरा दिखाएंगे। सरवन भाई, और आप 2018 में आए थे एक बार, तो उसके बाद से फिर आप कभी आए नहीं?
हाँ, टाइम ही नहीं मिला, फिर बहुत कुछ चेंज हो गया ना।
हाँ, और ये पहले बनी हुई थी कुछ?
हाँ, ये आगे वाली थोड़ी बनी हुई थी, पीछे वाला मेंटेनेंस में काम चल रहा था,
अच्छा अच्छा, मैं तो फर्स्ट टाइम आया, मेरे को उतना पता नहीं है।
बहुत बदल गया अभी। ये जो गेस्ट रूम पीछे बना हुआ है ना लाज, ये काम चल रहा था इसमें।
हाँ, ये वाला, हाँ अच्छा, ये जो आप पीछे देख रहे हो, सरवन भाई जब आए थे तो यहाँ पे मतलब उस टाइम पे बन रहा था। फिर अब अंदर की साइड आपको दिखाता हूँ मैं, अंदर कितना अच्छा लग रहा है।
अंदर की साइड का है ये पूरा, मैं अंदर आपको पूरा दिखाऊंगा। और आपको पहले मैं पूरा दिखा देता हूँ कि कितनी अच्छी अच्छी मूर्ति है। देख सकते हो आप कितना अच्छा अच्छा मूर्ति है। भाई सब आराम करते हैं। ये बाहर का रास्ता है, सामने आप देख सकते हो भगवान जी हमारे, देख सकते हो आप भगवान जी हैं यहाँ पे। ये आप देख सकते हो पेंटिंग कितनी अच्छी अच्छी बनाई है, आप देख सकते हो अंदर का पूरा। और अभी और दिखाता हूँ मैं अंदर की साइड का। ये रूम है और भगवान जी इसमें रहते हैं। ये आप देख सकते हो ये किचन है, वो आगे जो पहले दिखाया था वो रूम। और अभी आपको और दिखाऊंगा मैं। और बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे घूम के मेरे को, और फर्स्ट टाइम है तो। और आएंगे इस बार, अगली बार मम्मी को ज़रूर लेके आऊँगा मैं, क्योंकि मम्मी कभी आई नहीं है मेरे साथ, तो मम्मी को भी घुमाना ज़रूरी है। और यहाँ पे आप देख सकते हो, मैं देख सकता हूँ krishna जी झूला झूल रहे हैं और सामने किचन है उस साइड में। मैं दिखा नहीं सकता क्योंकि यहाँ पे गेट लगा हुआ है। और अभी आपको और दिखाता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो, ये आपको दिखाई दे रही होगी, ये krishna जी वहाँ पे सो रहे हैं। और ये गेट है, गेट की वजह से अंदर जाने नहीं दे रहे। सरवन भाई फिर बाहर चले कि और घूमें?
और घूमेंगे।
चलिए और घूमते हैं। सरवन भाई कुछ बताएंगे हम लोगों को, क्योंकि मैं तो आया नहीं था, तो सरवन भाई आए थे, तो सरवन भाई से जो है कुछ पूछते हैं। पेंटिंग के बारे में क्या कह रहे थे?
जब त्रेता युग में अकाल पड़ा था पानी का, तो घनश्याम जी ने हमारे अंगूठे से पृथ्वी में छेद करके पानी निकाला था।
हाँ हाँ,
ये उस समय का पिक्चर है।
अच्छा अच्छा अच्छा, ये आप देख सकते हो,
हाँ, देख सकते हैं।
पूरी आपको दिखा रहा हूँ। और चलते हैं फिर आगे। और अभी जो मैंने आपको कमरा दिखाया था वो श्री krishna जी उसी में रहते थे। और आपको अभी रसोई दिखाता हूँ मैं।
यहाँ पे चक्की चलाया जाता था, गेहूं डाल के तब आटा बनता था, तब रोटी बनती थी।
अच्छा, आप देख सकते हो इसमें
ये साइड साइड की दीवारें आज भी मिट्टी की बनी हुई है। और क्या,
देख सकते हो मेन रसोई है ये। अभी यहाँ से दिखाता हूँ आपको, ये shree Krishna जी का।
Shree Krishna जी का।
और ये आज भी वैसे ही मिट्टी की बनी हुई है। और अभी जो आपको दिखाया था ये shree Krishna जी का, वैसे ही बिल्कुल पहले जैसे ही है, मिट्टी का ही बना हुआ है, सिर्फ बाहर बाहर से जो है सब कुछ बना दिया गया है। और अंदर का वैसे का वैसे ही है सब, कोई भी चेंज नहीं किया गया है। और अभी आपको और फोटो दिखाता हूँ मैं, आप इसको देख सकते हो। ये बहुत पहले की है। और दिखाते हैं आपको, यहाँ पे आप देख सकते हो पूरा।
और भी है, और भी आपको दिखाएंगे। यहाँ पे भी आप देख सकते हो ये पूरा। अब चलते हैं बाहर की साइड। चले बाहर की साइड सरवन भाई, अब चलते हैं बाहर की साइड।
चलो बाहर,
बाहर की साइड से आपको पूरा दिखाता हूँ मैं। और ये अंदर की साइड बनी हुई है, अभी आपको दिखा सकते हो। आपको अभी मैंने ऊपर दिखाया था, उसी के नीचे जस्ट बनी हुई है नीचे मंदिर। अभी मैंने इसके अंदर से भी आपको दिखाया। और अब चलते हैं आगे की साइड, और आगे की साइड से आपको पूरा दिखाएंगे। ये मंदिर है और जस्ट सामने ही पीछे ये भी मंदिर है, आपको जैसे कि मैंने दिखा दिया पूरे वीडियो में। और इस साइड अभी बन रही है। और यहाँ पे आप पूरा देख सकते हो कितना अच्छा व्यू है। तो पीछे आप देख सकते हो मंदिर, वहाँ से हम लोग होके आ गए हैं। अब चलते हैं आगे की साइड। और पहले तो हम लोग इस साइड दिखा देते हैं आपको। सरवन भाई, हम लोगों ने पूरा तो घूम लिया कि और कुछ बाकी है?
बस यही था आप लोगों को दिखाने के लिए।
और ये अभी आप लोगों को और बाहर का भी मैं पूरा दिखाऊंगा। और चलते हैं अभी बाहर की साइड। ये पीछे आप देख सकते हो पूरा आश्रम है, यहाँ पे सब लोग रहते हैं।
वीडियो में आपको जो हो सकता है वही दिखाए।
और
और यहाँ पे आइए, विजिट करिए, फिर देखिए इसकी आकृति को, इसकी कला को देखिए।
फिर अब आप देख सकते हो इसको पूरा बहुत अच्छा बना हुआ है यहाँ पे।
यहाँ पे बहुत अच्छा फील आता है यहाँ पे।
और हम लोगों को पता नहीं था 3:30 बजे खुलती है, तो हम लोग यहाँ पे 11 ही बजे पहुँच गए थे।
3:30 बजे तक वेट करना पड़ा।
और सरवन भाई का भी आप लोगों को मैं डिस्क्रिप्शन में जाके आप चेक कर लीजिएगा। सरवन भाई का भी चैनल है, उनके चैनल पे भी आप लोग प्यार दिखाइए। और आपको पूरा मंदिर दिखाता हूँ मैं, पूरा मंदिर देख सकते हो। और अभी हम जा रहे हैं बाहर की साइड, अभी हम आपको बाहर का भी पूरा दिखाएंगे कितना अच्छा लगता है। और अभी ये धीरे धीरे और बन ही रहा है। और सरवन भाई जब आए थे तब कुछ भी नहीं बना था, ये भी नहीं बनी थी। अभी चलते हैं आगे, धीरे धीरे पूरा आपको दिखाएंगे। हम लोग आ गए हैं बाहर की साइड, आप देख सकते हो।
आपको पता है यहाँ पे?
और अभी आपको पूरा ये दिखाता हूँ मैं, यहाँ पे नहाने के लिए सब बन रही है अभी। यहाँ पे आप देख सकते हो ये पूरा बन रहा है। अभी इसको कम से कम 2 साल लगेंगे। 2 साल बाद आप देख सकते हो, मतलब बहुत अच्छा। आप लोग भी आ सकते हो। मैं ये बाहर का आप देख सकते हो। भाई आ चुके हैं, अभी चल रहे हैं हम लोग कैंटीन की तरफ। तो यहाँ पे सरवन भाई खाना वाना मिलता है।
हाँ मिलता है। पहले कैंटीन नहीं थी, अभी कैंटीन हो गया।
यहाँ पे आप लोग बिल्कुल वेज, जो यहाँ पे देसी घी के बिल्कुल मिलते हैं और अच्छी सुविधा है।
अच्छी सुविधा है।
और हम लोगों ने भी खाया, अच्छा लगा खा के। और
प्रशासन यहाँ पर अच्छा काम कर रहा है यहाँ पे।
हाँ
हाँ, जब से हम यहाँ पे आने लगे ना, 2017 में आए थे, 16 में आए थे, तब से यहाँ पे काम चल रहा है, काम ही चल रहा है यहाँ पे।
अच्छा, तब से आप सोच सकते हो मतलब कितना डेवलप हुआ है।
जिससे पूछो सभी यही कहते हैं कि जिससे पूछो सब यही कहते हैं कि जब से ये बन रहा है ना, जब से इसको बनना शुरू हुआ तब से आज तक भी बनना ख़त्म नहीं हुआ है, स्टार्टिंग में है अभी।
मैंने आपको दिखाया। और श्योर। और वो सामने कैंटीन आप देख सकते हो।
तो वहाँ पे हम लोग जाएंगे नहीं क्योंकि वहाँ पे कैमरा मना कर रखा है। और ये पार्किंग है, इस साइड में गाड़ियाँ वाड़ियाँ सब खड़ी हैं, देख सकते हो। और ये पूरा आप देख सकते हो, ये पूरा पार्किंग है। अभी धीरे धीरे और बन रहा है, तो धीरे धीरे मतलब सब सुधार हो रही है। और अच्छा, जब आप लोग आओगे तो आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा। और डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को मैं पूरा पता दे दूंगा, आप लोग घूमने आ सकते हो। आप लोग ज़रूर आइएगा, बहुत अच्छा लगा हमें घूम के। और आप लोग आइए। और मैं तो आया था, मैं फ़र्स्ट टाइम था, मेरे को पता नहीं थी, मैं तो 11 बजे पहुंच गया था। और ये पीछे देख सकते हो आप, ये मेन गेट है, अंदर से सब लोग आए रहे हैं इस समय। अंदर का जैसे आपने देखा। और आप लोग आइए, बहुत अच्छा लगा। और हम लोग तो 11 बजे ही पहुंच गए, हम लोगों को टाइम का कुछ पता नहीं था, तो हम लोग 3:30 बजे तक रुके रहे। अगर आप लोगों को नहीं पता होगी तो आप लोग कमेंट में आप बता सकते हो, मेरे से पूछ सकते हो, मैं ज़रूर आप लोगों का रिप्लाई दूंगा, बताऊंगा कि कितने बजे से कितने बजे क्या है। और आप लोग आइए और मिलते हैं फिर नेक्स्ट ब्लॉग में। जय हिंद।